वैसे तो वार्ड पारशत का पहला काम होता है विकास करना लेकिन इन दौर के वार्ड छे के बीजेपी पारशत दीपक जैन टीनू ने विकास के साथ परमार्थ का रास्ता भी चुना है ये रास्ता उन्हें सीएम शिवराज सिंग चौहान ने दिखाया है जिस पर चल कर अब उन्होंने अपने वार्ड में इन दौर के पहले जनता क्लिनिक की शुरुआत की है सुमवार को जिले के प्रभारी मंत्री जैन्त मलेया और महापाउर मालिनी गौड ने इस जनता क्लिनिक को जनता के लिए समर्पित किया है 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 जो अचाइब आज़ा अचाइब और अचाइब और जाए अचाइब जाए है यह एचिए पथेलोगी ने अच्छी आट से बारा रहे और शांप प्रूम घ्टी जए जेंद्ची इंद्ची आट डायुद आप एचिर बढ़ जाता है वाडशे की जनता को स्वास्ति सुविधाय उपलब्द कराने के लिए पारशत दीपक जैन ने इसकी रूप रेखा बनाई थी कारिक्रम में शेत्रिय विधायक सुदर्शन गुपता भी मौजूद रहे इस अउसर पर मंत्री जैन्त मलेया ने दूसरों के दुख में साथ निभाने को ही जीवन की सची सार्थकता बताया और जनता क्लिनिक की शुरुआत को कारगर कदम बताया लिपक जी की है और पीछे अनों ने बताया था तो मैंने कहा था कि मैं आऊंगा इस बार और इसके लिए कलेंगे यहां पर देखा और डॉक्टर महाजन ने मेरा ब्लेट प्रेशर भी चेक किया जो नॉर्मल निकला पैथलोजी में देखा बताया कि स्रफ सिंबॉल किया टोकन के रूप में दस रुपए लेके यहां पर उसका सेपिड लेंगे और उसकी जांच कर बीमारी के लोग यहां से अपनी जांच करा सकते हैं दवाईयां ले सकते हैं यह भी मुझे जानकरी दी गई कि जो दवाईयों की कहां से आएंगी दवाईयां तो एक तो जो सेंपल का तो ठीक है बहुत छोटा सा है पंतुसके अलावा आपने बताया कि बहुत सी फॉर्मे दीपक जैन को समाज सेवी कारे के लिए बधाई भी दी जनता क्लिनिक की नीव रखने वाले वाड़ पारशत दीपक जैन का कहना था कि रियायती दरों पर यहां जनता को पैथलोजी सुविधाएं भी मिल सकेंगी साथी हर रविवार डॉक्टर्स का विशेश शिवेर भी लगाया जाएगा यहां पर पैथलोजी का संचालन किया जाएगा और उस पैथलोजी में जो बजार का शुल्क है जैसे 100 रुप्य अगर किसी टेस्ट का लगता है तो यहां पर 80 प्रतिशत कम शुल्क में यहां पर पैथलोजी की विवस्ता हैं हमने शुरू की है साथी प्रतियक रविवार कई वरिष्ट चिकितसक जो शहर में जाने माने चिकितसक हैं वो भी अपनी सेवाए प्रतियक रविवार को यहां पर देंगे समय समय पर साथ में माने निये प्रधानमतिक नरेंदर मोधी जी ने जो एक आवान किया है टीबी फ्री इंडिया का उस टीबी फ्री वार्ड बनाने के लिए मैं आज से उसकी शुरुआत यहाँ पर कर रहे हैं और पुरे वार्ड में हम एक सर्वे करा रहे हैं मान लीजी अगर किसी को टीबी है तो उसका पूरी दवाईयों का भी संचाला नम यहाँ से करने वाले हैं तो टीबी फ्री इंडिया के साथ में टीबी फ्री रिवार्ड भी बनेगा कुल मिलाकर बीजेपी में पारशा दीपक जैन अपने नितने परोपकारी कारियों से वसुधैव कुटुम्बकम का नारा भी बुलंद कर रहे हैं और छेत्र में अपनी पकड़ दिनों दिन मजबूत करते जा रहे हैं ब्यूर रिपोर्ट, MP News, इंदौर कर दो दो कर दो दो